कि है यहां आज के इस वीडियो में आप सबी लोगों का सब्सक्राइब है आज की इस वीडियो में देखने वाले कि इंग्लिश अलफाबिट का कैपिटल एल अगर हमें इस्टार्ट पर ड़न में बना के रेडि करना है तो हम प्यासे कर सकते हैं तो आईए स्टार्ट करते है हम ने हम आप एंटिस अत्राइप के ढ़ा दो वीडिबर ले लिए हम कुछ पिले सकते हैं यहांब हम सी ले ले लेता है और दुसरा वीरिबर हमको एंग्ज यह ले ले लेता है और हमने एपना फॉल्फ बनाया इसमें हम सी को वें से इनिश्लाइज कर देंगे और सी मेंका एडिशन देंगे less than equal to 7 की और फिर c को हम हर बार 1 से increment करवा देंगे और follow up का syntax बना देंगे इसके अंदर हमने inner follow up लिया जिसको हमने जो second variable है j इसमें 1 से initialize करवा देंगे और j को less than equal to 5 रखेंगे और j को हर बार हम one से increment करवा देंगे और फिर इसका syntax बना देंगे और अब हम चाहते हैं कि हमारे जहां जहां पर start प्रिंट होना चाहिए उस condition को हम if में लिखेंगे और इसके अंदर हमने printf में जहां चाहिए start print होना चाहिए वहां वहां एक star को space के साथ कॉमा जे यहां पर लिख दिया है और जो जो हम नहीं चाहते हैं कि जहां जहां पर start प्रिंट नहीं होना चाहिए वह space blank होनी चाहिए उसका हम else condition में रखेंगे और इसमें हमने printf में यहां पर हमने double code में दो space दे दिया हर बार हमारी line change होती रहे है इसके लिए हमने printf के अंदर double code में slash n लिखती है और अब हम अपनी if में condition देते हैं तो l के लिए हमें जो चाहिए j हमारे equal to होना चाहिए one और जो हमारा और operator है उसके बाद जो c होने चाहिए equal equal to होने चाहिए 7 और यह बहुत easy code है l बनाने के लिए तो आईए आपने program को run करके देखते हैं तो आप देख सकते हैं यह आप हमारा star pattern में l capital alphabet letter print हो चुका है अगर आपको यह वीडियो फ़संद आया हो तो प्लीज शेर सब्सक्राइब और लाइक इस वीडियो इस वीडियो के link description में आपको इस वीडियो का code मिल जायेगा थैंक यह सो मच पर आजिन इस वीडियो